Welcome to banking process guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Standard Chartered smart credit card के बारे में। देखेंगे इस क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट को, फीचर को एंड अगर आपको ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है तो कार्ड के लिए eligibility क्या है, टोटल डिटेल आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको क्रेडिट कार्ड, लोन और बैंकिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले। Standard chartered smart credit card में आपको पर एनुअल 18,000 का बेनिफिट प्रोवाइड किया जाता है। जो भी आप इस क्रेडिट कार्ड के जरिए शॉपिंग करेंगे, स्पेंड करेंगे, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको 2% का कैशबैक प्रोवाइड किया जाता है। ये कैशबैक आपको अलग-अलग ब्रांड पर प्रोवाइड किया जाता है। जो भी साइट पर आप स्पेंड करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर 2% का स्टैंडर्ड चार्टेड आपको कैशबैक प्रोवाइड करेगा। कैशबैक आपको कैसे मिलेगा आगे आपको मैं बताने वाला हूं। बट गाइस अगर आपको ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है तो आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए। आपको मैंने एक डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर लिया है। लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस टाइप का एक पेज ओपन हो जाएगा। स्टैंडर्ड चार्टेड की ऑफिशियल साइट पर आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहां पर गाइस आप देख सकते हैं Standard Chartered smart credit card get cashback up to 18,000 annually. आपको ये कैशबैक प्रोवाइड किया जाता है आपकी शॉपिंग के अकॉर्डिंग। यहां पर आप देखेंगे गेट इंस्टेंट अप्रूवल ऑनलाइन। आपको यहां पर 4 स्टेप फॉलो करने हैं, सिलेक्ट कार्ड, एप्लीकेशन, अप्रूवल और डॉक्यूमेंट। ये गाइस यहां पर आपका स्टेप है वो अप्रूव हो जाएगा। डेफिनेटली आपको ये क्रेडिट कार्ड आपके कम्युनिकेशन एड्रेस पर प्रोवाइड किया जाएगा। सो आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है उसको फिल करके आप standard chartered credit card को अप्लाई कर सकते हैं। अब गाइस मान लीजिए आपका क्रेडिट कार्ड ये अप्रूव हो जाता है, क्रेडिट कार्ड आपके कम्युनिकेशन एड्रेस पर आपको प्रोवाइड किया जाता है, तो आपको यहां पर काफी शानदार बेनिफिट प्रोवाइड किया जाता है। सबसे पहले गाइस जब भी आप क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करते हैं तो आपको यहां पर जीरो एनुअल फी का मेंशन रहता है कि आप इस क्रेडिट कार्ड को लेंगे तो जीरो एनुअल फी आपको पे करना होगा। ये कैसे होगा तो ये भी आपको मैं यहां पर कंपेयर करके बताने वाला हूं। बट गाइस नॉर्मली अगर हम क्रेडिट कार्ड को यहां पर अप्लाई करेंगे तो हमें यहां पर ज्वाइनिंग फी पे करना होगा four hundred ninety nine rupees plus taxes, और सेम टू सेम इसका एनुअल फी भी है four hundred ninety nine rupees plus taxes. But guys इसका जो भी रिन्यूअल फी है four hundred ninety nine rupees plus taxes, उसको यहाँ पर आप वेव ऑफ करा सकते हैं। क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आपको पर एनुअल एक लाख बीस हजार रुपए को स्पेंड करना होगा। इतना अमाउंट अगर आप इस क्रेडिट कार्ड के माध्यम से खर्च कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर जीरो एनुअल फी पे करना है। आपका जो भी रिन्यूअल फी है वो यहाँ पर वेव ऑफ किया जाएगा। शायद इसी वजह से आपको यहाँ पर हाईलाइटेड किया जाता है। बट गाइस आपको मैं पर्सनली बताना चाहता हूं, जब भी आप कार्ड को अप्लाई करें तो एक बार ऑफर को जरूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि काफी क्रेडिट कार्ड पर Lifetime Free या फिर आपको ज्वाइनिंग फ़ी पे नहीं करना है, एनुअल फ़ी पे नहीं करना है, ऐसे ऑफर रनिंग होते रहते हैं। तो ऑफर को आप जरूर चेकआउट करके कार्ड को अप्लाई करना। अब गाइस क्रेडिट कार्ड के कैशबैक के बारे में अगर हम बात करें तो इस क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आप online खर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर दो परसेंट का कैशबैक प्रोवाइड किया जाएगा। बट गाइस आपको यहाँ पर दो परसेंट का कैशबैक डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन इसके लिए यहाँ पर एक कंडीशन है, आप पर मंथ यहाँ पर मैक्सिमम थाउजेंड रुपीज का ही कैशबैक अर्न कर सकते हैं। और यहाँ पर गाइस आप ऑफलाइन स्पेंड करते हैं, online के अलावा कहीं और स्पेंड करते हैं तो आपको यहाँ पर एक परसेंट का कैशबैक प्रोवाइड किया जाएगा। बट यहाँ पर भी कैपिंग है, आपको यहाँ पर मैक्सिमम 500 का कैशबैक प्रोवाइड किया जाता है। सो गाइस यहाँ पर आपको 2% एंड 1% जो भी इसका मैक्सिमम कैपिंग है उसके अकॉर्डिंग अगर हम कैलकुलेट करें तो आपको यहाँ पर पर एनुअल 18,000 का कैशबैक का बेनिफिट हो जाता है। बट गाइस इसके लिए आपको खर्चा करना होगा, क्रेडिट कार्ड से आपको स्पेंड करना होगा। जो भी आप कैशबैक अर्न करेंगे वो कैशबैक आपको यहाँ पर रिवर्ड के फॉर्म में प्रोवाइड किया जाता है। तो आप स्टैंडर्ड चार्टेड की ऑफिशियल साइट 360 रिवर्ड पर विजिट करके आप अपने रिवर्ड पॉइंट को भी रिडीम कर सकते हैं। यहाँ पर गाइस आपको एक यूनिक फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है क्रेडिट कार्ड के माध्यम से। आप यहाँ पर अगर बिग अमाउंट को स्पेंड करते हैं, खर्च करते हैं, तो ऐसी स्थिति में आप यहाँ पर ईएमआई में कन्वर्ट करके अपना अमाउंट पे कर सकते हैं। बट गाइस यहाँ पर आप जो भी ईएमआई में अमाउंट को कन्वर्ट करेंगे उस पर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट भी काफी कम लगने वाला है। और यहाँ पर आप जो भी कन्वर्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको कोई भी प्रोसेसिंग फी भी नहीं लगने वाला है। तो नील प्रोसेसिंग फी है, बट आपको यहाँ पर अपना इंटरेस्ट पे करना होगा जो कि 99% पर मंथ के अकॉर्डिंग आपको देना होगा। I think अगर हम इसको एनुअली कैलकुलेट करें तो 12% के आसपास होता है, जो कि दूसरे कार्ड के कंपैरिजन में काफी कम है। और इस कार्ड में आपको एक्सटेंड इंटरेस्ट फ्री पीरियड भी प्रोवाइड किया जाता है। जब आपके पास में क्रेडिट कार्ड आता है तो विद इन 90 डेज के अंदर ही आपको ये ऑफर क्लेम करना होता है। मान लीजिए क्रेडिट कार्ड आपके पास में आ जाया और आपने क्रेडिट कार्ड से स्पेंड किया और उस अमाउंट का अगर आपका बिल जनरेट होता है, मिनिमम अमाउंट आपको पे करना होता है, वो अमाउंट पे करके आप थ्री मंथ का इंटरेस्ट फ्री पीरियड का भी बेनिफिट उठा सकते हैं। जो भी आपका अमाउंट यहाँ पर बाकी रहेगा, क्योंकि आप मिनिमम तो पे कर रहे हैं लेकिन आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट रहेगा उस पर आपको इंटरेस्ट पे नहीं करना होगा। बट ये ऑफर आपको ओनली फॉर क्रेडिट कार्ड मिलने के बाद में स्टार्टिंग के 90 डेज में ही प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी गाइस ये क्रेडिट कार्ड है वो कॉन्टैक्टलेस फैसिलिटीज के साथ में आता है। आप यहाँ पर पीओएस मशीन पर टच एंड पे करके भी अपना पेमेंट कर सकते हैं। इस क्रेडिट कार्ड में आपको बैलेंस ट्रांसफर ऑन ईएमआई की फैसिलिटीज भी मिलती है, लाइक एसबीआई में आपको ये फैसिलिटीज मिलती है। आप इस क्रेडिट कार्ड के अमाउंट को दूसरे क्रेडिट कार्ड का बिल पे करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर आपको कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट पेड करने होंगे, बट आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है बैंक। यहाँ पर गाइस आपको जो भी क्रेडिट कार्ड में लिमिट मिलती है उस लिमिट के अकॉर्डिंग आपको पर्सनल लोन भी ऑफर किया जाता है। यहाँ पर आपको मैक्सिमम फाइव लाख रुपीज तक का पर्सनल लोन भी प्रोवाइड करता है Standard Chartered credit card. तो गाइस काफी अच्छे बेनिफिट है इस क्रेडिट कार्ड में, डेफिनेटली आपको ये कार्ड अप्लाई करना ही चाहिए। अब इस कार्ड को लेने के लिए eligibility क्या है, तो एज आपकी है वो मिनिमम 18 ईयर आपकी होनी चाहिए और मैक्सिमम 65। इनके बीच में अगर आपकी एज है तो डेफिनेटली आप इस कार्ड को अप्लाई कर पाएंगे और ये क्रेडिट कार्ड आपका अप्रूवल भी हो सकता है। अगर आपके सेविंग अकाउंट में एक स्टेबल इनकम क्रेडिट हो रही है, मंथली कोई सैलरी क्रेडिट हो रही है, तो डेफिनेटली गाइस आपको इस क्रेडिट कार्ड का अप्रूवल है वो इंस्टेंट online प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूव होता है तो वीडियो के डाउन में आप कमेंट करके मुझे बताइए, और आपको कोई एरर भी आता है तो भी आप कमेंट करें ताकि मैं आपकी हेल्प कर पाऊं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में और हमारे चैनल banking process को सब्सक्राइब करें ताकि आपको क्रेडिट कार्ड, लोन और बैंकिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।